Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में कुछ खास टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यूजीसी नेट के एग्जाम से रिलेटेड। देखिए, आप चाहे इकोनॉमिक्स स्ट्रीम से हैं, चाहे किसी भी स्ट्रीम से हैं, ये वीडियो आपके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो इसमें हम कुछ टिप्स के साथ साथ कुछ एग्जाम के टाइम पर, यानी कि जिस दिन आपका एग्जाम होता है उस दिन आपको क्या करना है और एग्जाम हॉल में आपको कैसे कैसे अटेम्प्ट चीजें करनी है उसके बारे में भी कुछ डिस्कशंस करेंगे। अगर आप नए आए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और MS Study Guru application को प्ले स्टोर पे जाके आपको डाउनलोड करना है, वहां पे जाके अपना मन पसंदीदा कोर्स लेना है। ठीक है जी, सो लेट्स स्टार्ट। देखिए, यूजीसी नेट एग्जाम जब आप अटेम्प्ट करते हैं, पहले तो हम उसके बारे में एक दो चीजें डिस्कस करते हैं। एग्जाम हॉल में आप बैठे हुए हैं, एग्जाम अटेम्प्ट कर रहे हैं, बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत अच्छा पढ़ के जाते हैं, अच्छा खासा प्रिपेयर करके जाते हैं, उसके बावजूद भी नंबर नहीं बन पाते। तो वो क्या हमेशा मन में यही रहता है कि हमने इतना अच्छा प्रिपेयर किया था, दूसरा बच्चा जो इतना अच्छा नहीं भी पढ़ा था वो नंबर ले गया, हमारा रह गया। तो उसके पीछे कुछ ना कुछ गलतियां आपकी अटेम्प्टेशन में होती हैं। जब भी आप एग्जाम अटेम्प्ट करते हो ना, तो कई बार कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चंस को देख के बहुत घबरा जाते हो। देखिए, ये हर बार का रिवाज है, एनटीए आपको ऐसे क्वेश्चंस डालेगा ही एग्जाम में, बिल्कुल डालेगा, जो आपने कभी देखे नहीं है, आपने कभी सुने नहीं, जिन टॉपिक्स के बारे में आप जानते नहीं है। ठीक है, अगर सारा पेपर आपके जानते हुए में से आ गया तो वो तो आपको टेंथ ट्वेल्थ में भी तो आप ऐसे एग्जाम्स दे के आए थे, सारा पेपर पढ़े हुए में से आता था, ऐसा कुछ बाहर से नहीं आता है ना। तो कुछ चीजें बाहर से आएंगी, ऐसी चीजें आएंगी जो आपने, क्योंकि इंडिया लेवल का ये एग्जाम है, तो आपको पहले ही मन बना के चलना है कि एग्जाम में बहुत सारी चीजें आएंगी ऐसी कि जो आपके आउट ऑफ कवर, मतलब पढ़ी नहीं है कभी। बट एग्जाम में अगर एक भी क्वेश्चन ऐसा आपको ढूंढ, मतलब आप चढ़ते पहला देखा, दूसरा देखा, तीसरा नहीं आता, चौथा देखा, चौथा क्वेश्चन अच्छा ये तो मैंने पढ़ा हुआ है, बस मिल गया। इसको गलत नहीं करके आना आपको, जो आपको आता है, जो आपने पढ़ा हुआ है, उसको गलत नहीं करके आना। अगर आपके 50 क्वेश्चंस में से 25 से 30 क्वेश्चंस भी ऐसे हैं जो आपने पढ़े हुए हैं, जो आपको आते हैं, तो उनको तो गलत करके आने का सवाल पैदा होता ही नहीं है आपका। बस उस टाइम खुश हो जाइए जिस टाइम आपको वो क्वेश्चन मिल गया कि हमने पढ़ा ही हमको आता है, बस उसको सही ही करके आना है, अच्छे से पढ़ के सही करके आना है। और ज्यादा ध्यान, कई बच्चे ज्यादा ध्यान डिफिकल्ट क्वेश्चंस को सॉल्व करने में इतना ध्यान लगा देते हैं, इतना टाइम वेस्ट करते जाते हैं कि हमको डिफिकल्ट ठीक करके आने हैं, क्योंकि ये वो लोग ये सोचते हैं कि अगर हम डिफिकल्ट ठीक करके आएंगे तभी हमारा जेआरएफ क्रैक होगा। नहीं, मैं आपको बता रही हूँ, अगर आप इजी क्वेश्चंस ठीक करके आएंगे ना, अगर ऐसे क्वेश्चंस जो आपने पढ़े हुए हैं, जो आपको आते हैं, इजी क्वेश्चंस ठीक करके आएंगे, तो वो आपकी स्कोर ज्यादा बढ़ाएंगे, वो आपकी स्कोर ज्यादा बढ़ाएंगे। मैंने हमेशा बोला है, जो बच्चा आते हुए क्वेश्चन भी गलत कराता है ना, वो कंपटीशन से आउट होता है।
ठीक है, कंपटीशन में रहने के लिए जरूरी है कि आपको आते हुए क्वेश्चंस ठीक करके आने। This tip is very very useful for you. तो एग्जाम में अगर डिफिकल्ट क्वेश्चन आए, मैं ये नहीं बोल रही कि उसको करना ही नहीं है, उसको अटेम्प्ट करने की कोशिश ही नहीं करनी, ठीक है, करिए, अटेम्प्ट करिए जितना हो सकता है अपने तुक्के के अकॉर्डिंगली, या उस पर भी एक मेथड यूज होता है एलिमिनेशन मेथड। एलिमिनेशन मेथड की उस क्वेश्चन में से आप गलत को एलिमिनेट करने की कोशिश करिए। ये तो इसका आंसर हो नहीं सकता, काटो, ये भी नहीं हो सकता, काटो, चलो फिर ये बचा इसी को टिक कर देते हैं। इस मेथड का यूज करिए जो आपको क्वेश्चन नहीं आता, ठीक है। तो बाकी जो क्वेश्चंस आते हैं वो तो सही करके आने ही हैं आपको। अब 25 से 30 क्वेश्चंस भी आपके पड़े हुए में से आ गए, वो आप सही कराते हो, थोड़े बाकी क्वेश्चंस एलिमिनेशन मेथड से, कॉमन सेंस से, अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड, हर बार मैं बोलती हूँ, उससे ठीक कराते हो, तो नंबर तो आएंगे, क्यों नहीं आएंगे, ये चीज। अच्छा, ये तो हो गया एलिमिनेशन मेथड की बात, प्रेजेंस ऑफ माइंड रखनी है, इजी क्वेश्चनों को, जो आते हुए क्वेश्चंस हैं उनको सही करके आना, ये बातें होगी एग्जाम के दौरान। और मैंने हमेशा बताया डाटा इंटरप्रिटेशन में सभी क्वेश्चंस डिफिकल्ट नहीं होते, उसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो देख के सोल्व हो जाते होते हैं। पहले क्वेश्चन को पकड़कर पहला क्वेश्चन पढ़ लिया, भाई बड़ा डिफिकल्ट है सारा, डीआई छोड़ दो, आगे बढ़ो, गलत चीज। हो सकता है पहला डिफिकल्ट है, दूसरा बहुत ही आसान हो, है ना। तो एक चीज और आप याद रखिए, एक मिनट से ज्यादा टाइम मत दीजिएगा क्वेश्चंस को। मतलब अगर आपको लग रहा है कि ये ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन है तो उसे आप टिक करके बाद में उस पर आ जाइएगा, जब आपका पूरा पेपर होने के बाद आपके पास टाइम बचे। ज्यादा एक मिनट से ज्यादा टाइम मत दीजिएगा क्वेश्चंस पर, ठीक है। तो क्योंकि एंड में आपको कुछ टाइम मिल जाए, उस टाइम में आप दोबारा से उन क्वेश्चंस पर आकर देख सके जो जो भी आपको आते हैं उनमें से, जिनको भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इसके अलावा एक चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट है, हम मैंने हमेशा ही बोला है कि एग्जाम के पहले वाली जो कंसिस्टेंसी है ना, ये बहुत काम आती है। और हमेशा ये मेरा डायलॉग बहुत फेमस है बच्चों में, दुनिया भुला के जस्ट स्टडी वाला, कि आपने इस आखिर के महीने में दुनिया भुला के स्टडी कर लो, ठीक है, तो वो आपकी छः महीने से की मेहनत से भी ज़्यादा वो चीज़ रंग लाएगी, है ना। मैं आपको एक एग्जाम्पल के लिए बात बताती हूँ, जैसे कंसिस्टेंसी एंड वो आपकी जो एक चीज़ होती है ना, डिटर्मिनेशन अंदर की, उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये नहीं है कि आपको घूमना फिरना आना जाना छोड़ देना, दुनिया से नाता ही तोड़ देना, ऐसी चीज नहीं है। बस आपके एक मन के अंदर वो चीज होनी चाहिए कि मेरा ये गोल है, मेरा ये लक्ष्य है और हर रोज मुझे उस लक्ष्य के पास जाने के लिए कुछ करना ही करना है, है ना। मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, जैसे मैं बहुत ट्रैवल करती हूँ, तो जैसे हम किसी भी रेस्टोरेंट में बैठे हुए हैं, मैं कहीं भी घर से बाहर जाती हूँ ना एक घंटे के लिए, मेरा लैपटॉप बैग में होता है। I know कि मेरी क्लासेज हैं शाम को या जब भी है कल है, तो मेरा लैपटॉप बैग में होता है। तो मैं जहाँ पर भी रेस्टोरेंट में बैठी हूँ या अगर गाड़ी दूसरा बंदा ड्राइव कर रहा है, मैं गाड़ी में फ्री बैठी हुई हूँ, या कहीं पर भी ऐसा मुझे लगता है कि मैं घूमने गई हूँ, ट्रैवल में फ्री बैठी हुई हूँ, तो रेस्टोरेंट में ऑर्डर दिया, ऑर्डर देके 10-15 मिनट आने में लग जाते हैं, मैं फ्री बैठी हुई हूँ, तो उस टाइम पर मैं अपना लैपटॉप खोल के जो भी क्लासेस आपकी रेडी करनी होती है वो कर लेती हूँ। मतलब मैं उस टाइम को वेस्ट नहीं करती। अब आप जैसे हो, आप क्या कर सकते हो उस टाइम पर, अपने दिमाग में कंसेप्ट उड़ा सकते हो। ऐसे आप कहीं जा रहे हो, कहीं ट्रैवल कर रहे हो, कहीं बैठे हुए हो, दिमाग में अपने सोचते रहिए उन चीज़ों को कि हमने आज ये पढ़ा था, उसकी उसका रिवीजन, या अगर आपके पास नोट्स हैं, नोट्स की रिवीजन करते रहिए, या दिमाग में जैसे मैंने हमेशा अपने स्टूडेंट्स को बताया, एक स्टोरी की तरह घुमाते रहो, ओलिगोपोली के मॉडल्स हैं, अच्छा स्टेकलबर्ग ने ये कहा था, कुर्नो ने ये कहा था, और चैम्बरलिन के मॉडल में ये अजम्पशंस थी, तो उसको दिमाग में दोहरा दोहराते रहो आपने, या अगर आपके पास नोट्स है तो उनको मतलब रिवाइज करते रहो, तो मतलब टाइम वेस्ट मत करो। मैंने हमेशा एक चीज आपको और कही है कि जब भी आप फ्री बैठे होते हो, जब भी आप अपने टाइम को ज्यादा वेस्ट कर रहे होते हो ना, तो हमेशा अपने दिमाग में ये रखा करो कि इस टाइम आपका कंपटीटर जो है वो बहुत मेहनत कर रहा है, है ना, तो वो चीज आपको प्रवोक करेगी। अगर अरे मैं तो फ्री बैठा हुआ हूँ बट मेरा कंपटीटर जो है वो मेहनत कर रहा है, तो मुझे भी मेहनत करनी है, मुझे उससे आगे निकलना है। बात समझे? तो इन चीजों को अपने दिमाग में रखिएगा और बेस्ट ऑफ लक सभी को एग्जाम के लिए। MS Study Guru app आप सब लोग जरूर डाउनलोड करिएगा। वहां पे अभी मैंने पेपर वन का कोर्स भी लॉन्च कर दिया है, paper two economics and paper one का कोर्स वहां पे अवेलेबल है, टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, assistant professor and research related courses भी अवेलेबल हैं। Thank you.